नमस्कार दोस्तों, स्वागत सभी technoworld में। मेरा नाम विशाल और दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं MacBook Pro 2021 के बारे में। दोस्तों अभी हाल ही में हुए एप्पल की इवेंट में हमको iMac भी देखने को मिल गया, जहां पे M1 chip integrated है। तो दोस्तों यहां पे हमारे पास में iMac भी अवेलेबल हो गया M1 chip के साथ में, और ऐसे में लोगों की क्यूरियोसिटी यहाँ पे बढ़ जाती है कि जो 16 इंच का MacBook Pro होगा 2021 का मॉडल, वहाँ पे हमको क्या स्पेसिफिकेशंस देखने को मिलने वाले हैं और क्या नई चीज़ें हमको वहाँ पे देखने में मिल सकती है। तो दोस्तों इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं हमारे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हुए सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, REvil एक Hacker Group ने कुछ इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे लीक आउट किया है जो कि कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन अबाउट एप्पल के MacBook Pro 2021 है। तो दोस्तों यहाँ पे हमको दो मॉडल्स के बारे में लीक्स देखने को मिले, J314 and J316। तो दोस्तों यहाँ पे ये जो दोनों ही कोड्स है, यहाँ पे 14 इंच एंड 16 इंच के मैकबुक प्रोज के बारे में है जो कि 2021 में रिलीज़ होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो REvil Hacker Group है, इन्होंने एक्चुअली जो इन्फॉर्मेशन है, जो कि कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन थी, इसको एप्पल के एक Supplier Quanta से लीक आउट किया है। तो इस Hacker Group का कहना ये है कि अगर 50 मिलियन डॉलर्स का अमाउंट हमको पे किया जाता है तो हम इस इन्फॉर्मेशन को आगे लीक आउट नहीं करेंगे। जो भी हमारे पास में यहाँ पे कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन हमारे हाथ में लगी है, हम इसको लीक आउट नहीं करेंगे। लेकिन अगर ये अमाउंट पे नहीं किया जाता जो कि 50 मिलियन डॉलर्स की है, तो हम इस सब का सब जितने भी इंफॉर्मेशन हमारे पास में अवेलेबल, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हमारे पास में हाथ लगे हुए हैं, हम सबको लीक आउट कर देंगे बाय मई फर्स्ट। तो दोस्तों मई फर्स्ट तक का यहाँ पे डेट दिया गया है एप्पल के सप्लायर को, जो कि Quanta है। और देखने वाली बात होगी कि यहाँ पे क्या ट्रेड ऑफ एक्चुअल में होता है। लेकिन जो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन एक लीक के थ्रू हमको देखने को मिले वो यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और यहाँ पे ओवर इन ऑल जो कंप्लीट सिनेरियो और complete new design of the MacBook Pro है उसके वो यहाँ पे दर्शाता है। और दोस्तों यहाँ पे चलिए बात कर लेते हैं कि क्या नई चीज़ें हमको यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पे हमको देखने को मिल रही है, यहाँ पे completely new lineup of the ports हमको देखने को मिल रहा है। अगर हम लेफ्ट साइड में बात करें तो लेफ्ट साइड में हमारे पास में एक मैगसेफ चार्जर है, उसी के साथ में दो USB Thunderbolt ports हैं और एक हेडफोन जैक है। तो दोस्तों यहाँ पे कंप्लीटली एक न्यू सेट ऑफ यहाँ पे पोर्ट्स हमको देखने को मिला left side of the MacBook Pro में। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैगसेफ चार्जर बताया जा रहा था कि वंस अगेन रिटर्न आने वाला है, जो कुछ दिन पहले लीक में हमको देखने को मिला था, अब फाइनली यहाँ पे मैगसेफ चार्जर वापस से रिटर्न आ रहा है, ये कंफर्म हो चुका है इस लीक के जरिए, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली इस इंफॉर्मेशन में इस चीज़ को दर्शाया गया है कि J314 and J316 जो ये कोड्स हैं, जो कि एक्चुअल में मॉडल कोड्स हैं इस साल के लॉन्च होने वाले मैकबुक प्रोस का, वो यहाँ पे क्लियरली हम देख सकते हैं। तो दोस्तों इसकी वजह से यहाँ पे कंफर्म होता है कि मैगसेफ चार्जर फाइनली रिटर्न आ रहा है। और वहीं पे अगर हम बात करें यहाँ पे राइट हैंड साइड में, तो राइट हैंड साइड में हमारे पास में एक HDMI का पोर्ट है, उसी के साथ में एक यहाँ पे USB-C type का पोर्ट है और साथ में वंस अगेन दोस्तों यहाँ पे SD card slot return आ रहा है मैकबुक प्रो में। तो दोस्तों वंस अगेन अगर आप यहाँ पे SD card slot को यूज़ करना चाहते हैं मैकबुक प्रो के अंदर तो आप वहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे इन सभी चीज़ों से एक चीज़ तो यहाँ पे हमको क्लियरली देखने को मिलती है कि यहाँ पे जो number of the USB C type के जो पोर्ट्स थे, जो कि थंडरबोल्ट पोर्ट्स थे, वो यहाँ पे रिड्यूस हो जा रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक और इशू हमको देखने को मिलेगा, वो ये है कि अभी रिसेंटली जो ये लॉन्च होगा यहाँ पे, जो जिसमें हमको मैकबुक प्रो देखने को मिल जाएगा, वहाँ पे जो चार्जिंग पोर्ट होगा वो सिर्फ और सिर्फ एक साइड में होगा। प्रायर में जो हमारे पास में मैकबुक प्रोज अवेलेबल थे, जहाँ पे चार हमको थंडरबोल्ट पोर्ट्स देखने को मिलते थे, वहाँ पे हम किसी भी साइड से चार्जिंग कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि अभी ये लेफ्ट साइड में मैगसेफ चार्जर है तो इसकी वजह से ये होगा कि सिर्फ और सिर्फ हम यहाँ पे लेफ्ट साइड से चार्जिंग कर पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे जो हमारे पास में कंप्लीट पॉसिबिलिटी थी कि कोई भी साइड से चार्जिंग करने को यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगी। तो दोस्तों ये जो फीचर की यहाँ पे कमी होगी ये थोड़ा सा लैक आउट होगा और कुछ लोगों को शायद ये फीचर पसंद नहीं आए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बहुत ही ईजिली हम किसी भी साइड से कोई भी पोर्ट से चार्जिंग कर पाते थे। लेकिन अब क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक चार्जिंग पोर्ट जो होगा यहाँ पे मैगसेफ के साथ में जो आएगा वो यहाँ पे डेडिकेट हो जाएगा, तो इसकी वजह से हमको यहाँ पे जो फिजिबिलिटी थी कोई भी साइड से चार्ज करने को यहाँ पे कम्प्लीटली हट जाती है। उसी के साथ में दोस्तों यहाँ पे number of USB C type of Thunderbolt ports भी रिड्यूस हो जा रहे हैं, जो कि अब पहले चार होते थे, अब सिर्फ और सिर्फ तीन रहेंगे मैकबुक प्रो के अंदर। और दोस्तों इसी के साथ में एक और चीज़ हमको यहाँ पे देखने को मिल रही है, वो ये है कि अब से टच बार को कम्प्लीटली रिमूव कर दिया जा रहा है दोनों ही मॉडल ऑफ मैकबुक प्रो से। तो दोस्तों यहाँ पे जो 14 इंच का और 16 इंच का दोनों ही मैकबुक जो लॉन्च होने वाला है, यहाँ पे टच बार आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे टच बार को निकालना एक अच्छा न्यूज़ भी है कुछ लोगों के लिए और एक बुरा न्यूज़ भी है कुछ लोगों के लिए। मेरे लिए अगर मैं स्पेसिफिकली अपने ओरिएंटेशन से बात करूं तो टच बार मेरे लिए काफ़ी एक यूज़फुल एंटिटी था, क्योंकि यहाँ पर टच बार को यूज़ कर काफ़ी सारे कंट्रोल्स थे वो बहुत ही ईजिली हमको देखने को मिल जाते। लाइक फॉर एग्जांपल अगर मैं फ़ोटोशॉप यूज़ कर रहा हूँ तो फ़ोटोशॉप में काफ़ी सारे फीचर्स ऐसे थे जिसको मैं डायरेक्टली टच बार से कंट्रोल कर सकता, लाइक अपेसिटी हो गया या फिर कॉपी करना हो गया। तो ये सारे जो फीचर्स थे बहुत ही ईजिली मैं कर लेता था। लेकिन अगर यहाँ पे टच बार को रिमूव कर दिया जाता है तो उसकी वजह से फिर से वंस अगेन हमको फंक्शन कीज़ को याद रखना पड़ेगा, फिर शॉर्टकट कीज़ को याद रखना पड़ेगा। वहीं पे दोस्तों कुछ लोगों के लिए अच्छी बात भी है, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पे यूज़ टू नहीं थे टच बार के, तो उनको वहाँ पे ज़रूरत थी फंक्शन कीज़ की, तो फंक्शन कीज़ वापस आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पे मेरा ओवर इन ऑल रिव्यू ये रहेगा कि एप्पल को टच बार मेंटेन करना चाहिए, कुछ मॉडल्स में उनको टच बार भी प्रोवाइड करना चाहिए और कुछ मॉडल में उनको फंक्शन कीज़ प्रोवाइड, तो यूज़र प्रेफरेंस के हिसाब से यूज़र अपना चूज़ कर सकते हैं। लेकिन अब देखने वाली बात होगी, फिलहाल में इस लीक में तो सिर्फ और सिर्फ ये नज़र आ रहा है कि फंक्शन कीज़ रिटर्न आ रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप एक फंक्शन की लवर थे तो कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा, और आपके लिए फाइनली ये फीचर वंस अगेन रिटर्न आ रहा है।
अब दोस्तों चलिए इसके बाद में हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ और भी चीज़ों के बारे में। तो रिसेंटली हमारे पास में इस लीक में तो इतना इन्फॉर्मेशन हमको देखने को मिला, लेकिन और भी जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास में गैदर्ड आउट है उसमें ये भी हमको देखने को मिल सकता है कि यहाँ पे मिनी एलईडी डिस्प्ले भी हमको देखने को मिल सकता है मैकबुक प्रो में। तो दोस्तों जो complete new lineup of the MacBook Pro launch होगा वहाँ पे हमको मिनी एलईडी डिस्प्ले भी देखने को मिलेगा, जो कि अभी रिसेंटली आईपैड प्रो में लॉन्च किया गया। तो आईपैड प्रो में हमको 10,000 मिनी एलईडीज़ के साथ में आने वाला हमको डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि लिक्विड रेटिना XDR डिस्प्ले है, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे ब्राइटनेस प्रोवाइड करा है, 1600 निट्स का पीक ब्राइटनेस प्रोवाइड करा है। और दोस्तों ये कम्प्लीटली यहाँ पे उम्मीद है हमको कि इस साल का आने वाला मैकबुक प्रो में भी हमको ये डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। और उसी के साथ में दोस्तों यहाँ पे ओवर इन ऑल जो डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी होने वाली है वो भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एनहांसिफाइड होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे पे कुछ सालों से जो मैकबुक प्रो के जो मॉडल्स हैं, जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे अपग्रेड नहीं हुए हैं। हमको और भी यहाँ पे थिनर बेजल्स भी देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें, ये सारे अपग्रेड्स हमको देखने को मिल सकते हैं with the new M1 chip जो कि m1x हो सकता है। तो दोस्तों m1x chip जो है वो यहाँ पे लॉन्च हो सकता है, जो कि प्रोबेबली बताया जा रहा है यहाँ पे कि 12 कोर्स का एक CPU होने वाला और साथ में 16 कोर्स का GPU इसमें आपको देखने को मिलेगा, जो कि ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं double the amount of the M1 chip है। तो दोस्तों यहाँ पे जो 12 कोर्स का CPU होगा, यहाँ पे आपको 8 परफॉर्मेंस कोर्स और 4 एफिशिएंसी कोर्स देखने को मिल सकते हैं। वहीं पे 16 कोर्स का आपको डेडिकेटेड GPU देखने को मिल सकता है, जो कि काफ़ी अच्छा rendering performance and over in all graphical performance आपको प्रोवाइड कर सकता है। तो दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन है जो अभी तक हमारे पास में है और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि इस साल के होने वाले जो कि लेटर ऑफ दी 2021 जो इवेंट होगा, जो कि अक्टूबर या नवंबर के आसपास में हो सकता है, वहाँ पे हमको ये दोनों ही मॉडल्स देखने को मिल सकते हैं, जो कि 14 इंच का और 16 इंच का मैकबुक होने वाला है। और फिलहाल में अभी जो जून में होने वाला WWDC इवेंट है, वहाँ पे तो हमको सिर्फ और सिर्फ कंप्लीट न्यू सॉफ्टवेयर का लाइनअप हमको देखने को मिला, जो कि न्यू मैक OS होगा, आईपैड OS होगा, आईफोन OS होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें हमको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेंगी। लेकिन ओवर इन ऑल अगर हम इसको समअप करें तो काफ़ी सारे न्यू फीचर्स के साथ में यहाँ पे 2021 का मॉडल लॉन्च होने वाला है। और दोस्तों साथ ही में एक और अभी रिसेंट में हमारे पास में न्यूज़ है, वो ये है कि M2 chip जो कि successor of the M1 chip होने वाला, वो ऑलरेडी मैन्युफैक्चरिंग में जा चुका है। और दोस्तों यहाँ पे हमको न्यू जो इसका प्रोडक्शन था वो ऑलरेडी यहाँ पे शुरू हो चुका है। तो दोस्तों ये भी एक यहाँ पे आपके पास में इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। तो दोस्तों मे बी ऐसा हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर जो या फिर इस साल के लेटर में जो MacBook Air लॉन्च हो, मे बी वहाँ पे M2 chip हमको वहाँ पे देखने को मिल सकता है। दोस्तों ये भी इन्फॉर्मेशन हमारे पास में अवेलेबल थी, हमको लगा आपके साथ में शेयर करना चाहिए। तो दोस्तों ये सारे इन्फॉर्मेशन है करंटली जो न्यू मैकबुक प्रोज लॉन्च होने वाले हैं 2021 में उसके बारे में। और इसके बाद भी अगर आपके पास में और भी कोई इन्फॉर्मेशन जो आप हमारे साथ में शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट करके आप हमको बता सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि आप में से काफ़ी सारे लोग जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं और भी ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और दोस्तों मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।